यहाँ क्या है कि नेट की बात कर रहे थे, बीपीएस या केबीपीएस जो होता है, किलो बाइट पर सेकेंड या बिट पर सेकेंड आप बोलते हैं। तो बिट और बाइट में क्या अंतर है? बिट और बाइट में क्या अंतर है, इसको समझेंगे हम लोग। तो जैसे कि यदि कोई लिखता है बी पी एस और ऐसे, तो ये जो है एक बटा आठ है और ये जो है आठ गुना है। तो यदि कोई कहता है कि मेरा नेट का स्पीड एक एम बी पी एस है, तो इसका मतलब कि ये काफ़ी स्लो है। मेगाबाइट रहे, बिट में ही नॉर्मली देता है, स्पीड कहीं भी दिखाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद दिया है राउटर। राउटर क्या है? एक से अधिक कंप्यूटरों को ये कनेक्ट करता है आ, केबल के द्वारा, R J forty five cable हो गया या और भी कनेक्शंस हो गए उनके द्वारा। और ये जो राउटर होते हैं ये वायरलेस भी होते हैं, मतलब बिना तार के भी आपको इंटरनेट की फैसिलिटी दे सकते हैं और केबल के द्वारा भी देते हैं वो। तो आप कैट सिक्स केबल यदि यूज करते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है, कैट फाइव केबल यूज करते हैं तो वो उतना बेहतर नहीं है। और हाइपरलिंक, हाइपरलिंक क्या है? एक तरह का लिंक होता है, जैसे अभी आपने देखा गूगल है, एमएसएन है या कुछ भी है, ये सारे क्या हैं आपके हाइपरलिंक है। प्लगइन क्या है? ये प्रोग्राम जो आप ब्राउजर में अलग से अटैच करते हैं उसको बोलते हैं प्लग इन्स। और फ्लैश प्लेयर क्या है? फ्लैश प्लेयर आपका जो है वो आपको एक तरह से कोई भी मीडिया या Video है वो डिस्प्ले करने के काम में आता है। ओके, पॉपअप क्या है? पॉपअप यदि आपका ऑन रहेगा, तो बहुत बार ऑन रहने से क्या होता है कि फालतू के मैसेज आते हैं, एडवर्टीजमेंट आती है, लेकिन कई बार काम की चीज़ें भी आती हैं। तो कभी-कभार पॉपअप को आपको पर्सनली एक बार भी ऑन कर सकते हैं, या आपको लगता है नहीं प्रॉब्लम आ रही है तो बार-बार हमेशा के लिए भी आप कर सकते हैं। इन सभी कंडीशन में आप पॉपअप का यूज कर सकते हैं। होम क्या है? होम शब्द जब कोई वेबसाइट यूज करते हैं तो उसके पहले पन्ने को बोलते हैं होम। इसके बाद है एड, एड फॉर एडवर्टीजमेंट मतलब प्रचार, प्रचार प्रसार करना क्या है? वो एडवर्टीजमेंट है।
आगे बढ़ते हैं। इंटरनेट किन किन चीज़ों की आवश्यकता होने से काम करेगा? तो एक तो आईएसपी होना चाहिए। ISP means internet service provider. Internet की सर्विस को देने वाले को क्या बोलते हैं? आईएसपी। आपको आगे ये उम्मीद है मिलेगा। देखिए, इंटरनेट की सेवा करने वा, देने वाले को, जैसे बीएसएनएल है, एमटीएनएल है, एयरटेल है, आइडिया है, वोडा है, ये सारे क्या हैं? आपके इंटरनेट सेवा देने वाले हैं। और ये सब चीज़ें काम कैसे करती हैं? तो मोडेम के द्वारा। मोडेम यदि आपका नहीं रहेगा तो ये काम नहीं करेगा। तो आप इस बारे में समझें। मोडेम दो चीज़ों से मिलके बना है, मॉड्यूलेटर और डीमोडुलेटर। और ये एनालॉग को डिजिटल में बदलता है। एनालॉग मतलब ये जो टेलीफोन लाइन है उसको बोलते हैं एनालॉग। और डिजिटल जो हो गया वो आपका हो गया ज़ीरो और वन, Computer जो समझता है आपका। तो ये इंटरनल और एक्सटर्नल दो तरह के मोडेम आपके होते हैं। इंटरनल जो Computer के अंदर लगता है और एक्सटर्नल आपका Computer से बाहर लगता है, थोड़ी सी जगह घेरता है लेकिन आ, काम दोनों का। पीसी पर्सनल Computer होना चाहिए। इसके बाद मोडेम, ये मोडेम के बारे में अभी हमने बात किया, मोडेम होना चाहिए। और इसके बाद वेब ब्राउज़र होना चाहिए, जैसे इंटरनेट एक्सप्लोरर और फायरफॉक्स, क्रोम आदि। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें आपका ये हो गया फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये ये नेटस्केप है, एन फॉर नेटस्केप, तो नेटस्केप नेविगेटर है ये। और इसके बाद है यहाँ ओपेरा, ये है क्रोम, ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ब्राउज़र सामान्यतः हम लोग जो यूज करते हैं वो सब हैं Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, ये सारे। इसके बाद ओपेरा, सफारी, टॉर्च। टॉर्च भी एक काफ़ी बेहतर ब्राउज़र है, आप लोग यूज करके देखेंगे ज़रा पीसी में।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यूसी ब्राउज़र, ये भी पता ही है आपको। डार्क वेब क्या है? डार्क वेब ब्राउज़र जो होते हैं वो विशेष तरह के कंडीशन में विशेष तरह के लोग यूज करते हैं, सामान्य लोग कहिए तो यूज नहीं करते हैं। और इसका यूज सामान्यतः बेहतर काम के लिए तो आप कहें नहीं होता है, लेकिन जानना तो चाहिए डार्क वेब होता क्या है। तो इसका खुद का अपना सिस्टम है। ये सर्च इंजन जो है गूगल है, बिंग है, याहू है, बैडू है, ये चाइना द्वारा यूज किया गया आपका सर्च इंजन है। चाइना ने अपना खुद का सर सब कुछ बना रखा है, आपको जैसा पता हो। इसका खुद का ब्राउजर है, खुद का आपका चैटिंग ऐप है, सब कुछ। और डक डक गो जो है डार्क वेब ब्राउजर है, जो अभी पीछे देखें हम लोग। आगे बढ़ते हैं। ये सब डब्लू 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 जब आप लिखते हैं तो उसके बाद में ये लगता है आपको, आ, जैसे ये टिम बर्नर्स ली के द्वारा तो दिया ही गया है, डॉट कॉम कमर्शियल वेबसाइट, जिसके आगे डॉट कॉम लगा हो क्या है, कमर्शियल वेबसाइट है। डॉट ओ आर जी है तो ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है, और जी ओ वी डॉट In है गवर्नमेंट से संबंधित है। E D U dot in है एजुकेशन से है, एम आई एल मिलिट्री से संबंधित है, C N for China, P K for Pakistan से पता चलता है कि किस तरह की साइट है, किस देश की साइट है। ये डोमेन के अंतर्गत ही आता है, जैसे W W W dot Google dot com, तो उसका पार्ट हो गया ये। इसके बाद है सर्च, जो भी आप यूज करते हैं ना सर्च इंजन, तो इसमें अलग-अलग तरीके का हम यूज कर सकते हैं। पहले तो आपको वेब पता है, इमेज पता है, इसके बाद Video, मैप, बुक, न्यूज़, ये सब तो पता ही है। हाँ, सर्च इन्फो में है, जैसे मान लीजिए कि कोटेशन के साथ आप यदि कुछ देते हैं तो बेस्ट रहेगा। कोटेशन इन्वर्टेड कॉमा जिसको बोले, तो यहाँ पर पेन टैबलेट है, तो पेन टैबलेट जो लिखा है तो इससे केवल पेन टैबलेट को ही खोजेगा ये। इन्वर्टेड कॉमा लिखेंगे, फिर पेन स्पेस टैबलेट, फिर इन्वर्टेड बंद, इसको सर्च करेंगे आप कभी तो पेन और टैबलेट को अलग-अलग नहीं खोजेगा, पेन टैबलेट को ही खोजेगा। तो आपका जो जानकारी है वो बेहतर ढंग से काम कर पाएगी और आप जल्दी और बेहतर इंफॉर्मेशन ले पाएंगे। तो ये सर्च करने के तरीके बताए गए हैं ताकि आप बेहतर ढंग से आ, सर्च कर सकें।
यूज़ हाइफन, जैसे कल आप लोग पूछे थे BMW, इसका फुल फॉर्म ये कार से संबंधित है या और चीज़ों से संबंधित होगा, आ, तो उस पर हम नहीं जाएँगे। डैश लगाएँगे तो BMW car ही दिखाई देगा। उसके बाद है कॉलन, एजुकेशन, यदि खोजना हो किसी साइट में या कुछ भी खोजना हो, म्यूजिक खोजना हो, Video खोजना हो, कुछ भी, तो आप site dot Google dot com use कर सकते हैं। इसको हम लिख के आपको दिखाते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये सब। तो आप लोग वैसे नोट्स नोट तो कर नहीं रहे होंगे, मेरे पास इस सब चीज़ों का नोट्स है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको हम दिखाते हैं ये हम क्या कहना चाह रहे हैं इसके बारे में। तो एक सेकेंड, साइट कॉलन, मान लीजिए कि बीबीसी Hindi लिखे, W W W dot B B C Hindi dot com I space, मान लीजिए इंग्लिश लर्निंग हमको चाहिए, तो इंटर दबा देंगे आप, तो वो इंग्लिश से संबंधित जानकारी आपको देगा, how to learn English या एजुकेशन, एजुकेशन लिखते हैं। देखिए तो more teacher to learn in classroom, ऐसा करके ये एजुकेशन से संबंधित चीजें ही देगा, दूसरी चीजें नहीं देगा। आ, केवल बीबीसी Hindi ही खुल रही है, जैसा आप देख रहे हैं, तो इसमें केवल बीबीसी Hindi ही खुल रही है और कोई चीज नहीं खुल रहा है। आपको फिर से दिखाएं, देखिए ये भी बीबीसी Hindi है, ये भी बीबीसी Hindi है, ये भी है, मतलब जितने खुलेंगे वो बीबीसी से बाहर इन जानकारी आपको नहीं जाएगी। मतलब पार्टिकुलर, जिस पार्टिकुलर पे आप गए तो उस पर केवल वही दिखाई देगा, दूसरी चीजें दिखाई नहीं देंगी। ओके, आगे चलते हैं। इसके बाद हमारा अगला है कि लिंक ऑफ अनदर पेज, यदि किसी पेज पे आपका पेज कनेक्ट है, जैसे बीबीसी Hindi कहाँ कहाँ है, तो link colon BBC Hindi dot com आप ट्राई कर सकते हैं। कैसे लिखेंगे आप? Link colon BBC Hindi dot com. जो ही ऐसा आप देंगे तो बीबीसी Hindi जहाँ भी लिंक रहेगा वहाँ वहाँ, जैसे ट्विटर पे है, रेडियो पे है, प्ले स्टोर पे है, लिंक्डइन पे है, वो सारा कुछ आपको कनेक्टिविटी दे देगा। तो ये रहा आपका बीबीसी Hindi से संबंधित, या कोई भी साइट आप लिख सकते हैं। यूट्यूब लिखेंगे तो यूट्यूब का देगा।
यूट्यूब करेंगे तो आपका यूट्यूब देगा। तो इसलिए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि इससे फ़ायदा आपका ये हुआ कि कहाँ कनेक्टिविटी है उस साइट की, उसको आप चेक कर सकते हैं। ये अब यहाँ दिया है कि link of another page BBC Hindi dot com. इसके बाद एस्टेरिस्क लगा के, जैसे हमको पूरा नहीं पता हो स्पेलिंग, किसी गाने के बोल ना पता हो और हमको खोजना हो, तो वहाँ इन्वर्टेड फिर स्पेस कुछ लिख के फिर स्टार फिर लिख के फिर स्टार फिर इन्वर्टेड, ऐसा करेंगे तो वो खोज देगा। जैसे ट्विंकल ट्विंकल है, हमको खोजना है और पूरा शब्द हमको याद नहीं है, तो कैसे करेंगे? तो मान लीजिए कि टी डब्ल्यू आई मैंने लिखा, टी डब्ल्यू आई पहले इन्वर्टेड दे देते हैं और फिर टी डब्ल्यू आई स्टार, फिर स्टार मैंने लिखा, फिर इन्वर्टेड दे दिए और सर्च किए। तो यहाँ पर तो लिरिक्स शब्द का आप यूज करते हैं ना, तो आपको कोई गाना चाहिए या कुछ इस तरह की चीजें चाहिए तो आप आराम से इसमें पा सकते हैं। जैसे मैंने लिखा कोई गाने का बोल यदि हो, जैसे मान लीजिए कोई हे राम एक है गाना आपका, किसने गाया, जगजीत सिंह ने, जगजीत सिंह, लिरिक्स मैंने लिखा, तो ये क्या करेगा कि हे राम का आपका पूरा पूरा आ, बोल आ गया कि कैसे वो है। तो आप लिरिक्स आप यूज कर सकते हैं कुछ भी खोजने के लिए जो टेक्स्ट फॉर्म में हो, इसका मतलब है टेक्स्ट फॉर्म। तो ऐसे कुछ भी सर्च कर सकते हैं आप लोग। आगे इसके बाद है फाइंड सिमिलर साइट। जैसे मान लीजिए कि अमेजन है, अमेजन को हमको सर्च करना है, तो अमेजन के जैसा सर्च करना है, अमेजन को नहीं, related colon Amazon dot com try करते हैं। ये सब कुछ आप मोबाइल पे भी सर्च कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Related colon Amazon dot com, तो ये क्या करेगा कि आपका अमेजन से संबंधित उसी तरह का, अमेजन से संबंधित नहीं बल्कि उसी तरह की साइट आपको दे देगा। जैसे वालमार्ट है, ओवर स्टॉक है, मैसी है, ये सारे जितने होंगे ये सब खरीद बिक्री से संबंधित ऑनलाइन है।
जिनका नाम ना आप जानते हैं ना हम जानते हैं। तो इस तरह से आप सर्च कर सकते हैं। मान लीजिए बीबीसी अमेजन से तो आ ही गया। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया find similar sites, do math, जैसे दिया है eight into four plus three, direct आपको करना हो मैथ तो मैथ से संबंधित आप आराम से कर सकते हैं, आपको कैलकुलेटर खोजने की जरूरत नहीं है यदि आप नेट पे हैं। Eight into four plus three, enter दबाइए, तो ये क्या करेगा कि आपको आंसर दे देगा। जैसा कि आप लोगों को दिख नहीं रहा है क्योंकि आ, यहाँ छिपा हुआ है, थोड़ा सा स्क्रीन छोटा हम कर रहे हैं। देखिए आ गया, आ गया, देखिए 35, और यहाँ एक कैलकुलेटर आ गया। यदि आप डायरेक्ट लिखेंगे गूगल कैलकुलेटर तो गूगल कैलकुलेटर भी आ, आ जाएगा। तो गूगल कैलकुलेटर आप लिखिए जरा, गूगल कैलकुलेटर, इंटर दबाइए, ये आ गया। इसमें साइन कॉस टैन इन्वर्ट, क्या इन्वर्टेड दिया है, सॉरी I N V है, अब क्या है इनवर्स है, मतलब उल्टा, पाई है, ये सारी चीज़ें आप इसमें पा सकते हैं। तो ये डायरेक्ट नेट के थ्रू है, आपको अलग से ऐप लोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर गूगल कॉल मी और फाइंड my phone, जैसा अभी जो बात हो रही थी छोटी सी, तो कॉल मी डिवाइस या फ़ोन, किसी का डिवाइस कहीं पे रखा गया हो, सर्च करना हो तो वो आराम से इसे खोज सकता है। करा कि वही देखिए साइन In नहीं हुआ था मेरे फ़ोन से, अभी साइन In हुआ है जिसकी वजह से ऐसा दिख रहा है। तो एक सेकंड, यहाँ जैसा आप देख रहे हैं ये बता रहा है मैप्स, टाइमलाइन यहाँ दिखा रहा है, इरेज दिखा रहा है, मतलब डिलीट भी कर सकते हैं कंटेंट को। तो ये सब तो हम करेंगे नहीं, आप लोग अपना भी नहीं कीजिएगा। चलिए वापस चलते हैं। जो फिर नया कोई प्रॉब्लम होगा ना, या जो टॉपिक नहीं समझ में आया होगा उसको फिर हम लोग नोट कर लेंगे और फिर नेक्स्ट टॉपिक में बात कर पाएंगे।
तो ये रहा। चलिए अब यहाँ पर हम लोग थे search more than one sentence, एक से अधिक सेंटेंस खोजना हो तो उसके लिए आप क्या करेंगे? तो उसके लिए दिया है कि इन्वर्टेड कॉमा दीजिए बेस्ट इंटरव्यू टिप्स, फिर इन्वर्टेड और इंटरव्यू फॉर क्लर्क, मतलब ये दोनों खोजेगा, चॉकलेट और व्हाइट चॉकलेट, मतलब चॉकलेट भी दिखा सकता है और व्हाइट चॉकलेट, तो ऐसा भी लिख के आप सर्च कर सकते हैं। मतलब अलग-अलग एक साथ दो-दो तरह की चीजों को खोजना हो तो आप ऐसे खोज सकते हैं। कंटिन्यूअस नंबर, तो ये क्या दिया है, मतलब किसी खास तरह की जानकारी के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे सिडनी कप 2003 लिखा है तो उस बारे में आपका 2003 2004 इस तरह का डॉट डॉट दीजिएगा, S Y D N E Y cup dot dot 2003 try करते हैं, S Y D N E Y cup dot dot, हाँ देखिए यहाँ करके देखे तो 2019 आ गया, 2020 आ गया, जिसका भी हमको देखना हो तो उस तरह का दिखा देगा। ठीक है, इसके बाद सॉरी सब क्या आ रहा है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। पिज्जा प्लेस नियर बाई, यदि नज़दीक में पेट्रोल पंप खोजना हो, पिज्जा प्लेस खोजना हो या होटल खोजना हो तो इस तरह से सर्च करके खोज सकते हैं। मल्टीपल सर्च, आ, आप ऐसे भी सर्च कर सकते हैं, जैसे first try interview, second try job interview, third try prepare job interview. ये लाइन आप गूगल में लिखेंगे तो पहले इंटरव्यू खोजेगा, फिर जॉब इंटरव्यू खोजेगा और फिर ये ये सब स्पेशल सर्च है जिसका आपने कभी सुना नहीं होगा, आपने कभी यूज नहीं किया होगा। तो कुछ नया और कुछ अलग है। यहाँ दिया है रिप्लेस सर्च, यहाँ है my head hurts could be replaced by headache relief. तो इस तरह के सब टर्म हैं, तो उनको आप यूज करके देखें। Another search style, don't try Chinese restaurant in China, instead by instead try Chinese restaurant in India. देखिए यहाँ पर ये दिया है कि चाइनीज रेस्टोरेंट जो है आपका चाइना में ना खोजे बल्कि खोजे इंडिया में, क्योंकि चाइनीज रेस्टोरेंट तो चाइना का खोजेगा ना वो। यहाँ है shortcut search, weather star pin code. अच्छा चलिए वेदर ट्राई करते हैं, ये आसान है।
वेदर लिख के स्टार लिख के आठ दो एक एक जीरो एक मैंने लिखा और इंटर दबा दिए, तो ये पिन को, ये मौसम बता दिया वहाँ का, क्या बोलते हैं, वेदर। हाँ, मौसम इन्होंने हम लिखा मौसम के बारे में। अब जैसे आठ दो एक एक जीरो एक है तो छः लिख दिए तो छः का दिखाएगा। एक और छः नज़दीकी है, भभुआ हाटा में कोई अंतर है नहीं, हाटा का ही पिन कोड ही नहीं है ये, ये हर जगह का पिन कोड है, मतलब कुछ जगहों का जो हम लोग का आसपास का एरिया है। तो आगे देखते हैं। उम्मीद है आज का क्लास कुछ ठीक रहा होगा आप लोगों का, जो हम लोग आ, परेशान हुए थे कुछ सफलता तो मिली होगी उम्मीद है। वैसे ही what is the definition of star computer, अब हमको Computer का डेफिनेशन चाहिए तो लिखेंगे what is the definition of क्या, Computer. इस तरह से आप यदि लिखें तो मे बी कि ये ज़्यादा बेहतर दे, या इसको हम हटा के भी देख लेते हैं ताकि ऐसा ना हो कि कोई एक नियम ही बन जाए, कुछ वैसा ही दे रहा है। तो यदि किसी चीज़ की परिभाषा पानी हो तो आप ऐसे लिख के सर्च कर सकते हैं। इसके बाद टाइम और प्लेस, हमको लंदन का टाइम चाहिए या अमेरिका का। आ, Video नहीं दिख रहा है तो मेरे Video पे टैप कीजिए, मेरे नाम पे टैप कीजिए, हो सकता है आ जाए। तो यहाँ देखिए सात बज के इकतालीस मिनट लंदन में हो रहा है। अब अमेरिका को भी देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पर टाइम है दो बज के इकतालीस मिनट, भोर हो रहा है। क्या बात है, ये तो बड़ा अजीब अजीब बात है नहीं। यहाँ हम लोग दोपहर का मजा ले रहे हैं, बाकी लोग अभी सो रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं। टाइम प्लेस हो गया। Find a specific file type, Hindi book PDF. जैसे मान लीजिए कि आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो Hindi books file type PDF. जैसे हमको मुंशी प्रेमचंद का, प्रेमचंद का Hindi फाइल टाइप क्या है, पीडीएफ। तो पीडीएफ फाइल वो सर्च करेगा, जो भी दिखाएगा वो क्या दिखाएगा, पीडीएफ।
देखिए यहाँ आप दाईं तरफ देख रहे हैं कि यहाँ ये पीडीएफ ही दिखा रहा है। फिर से दिखाएं आपको, देखिए यहाँ पीडीएफ। तो फाइल का प्रकार यदि आप लिख देंगे तो क्या करेगा, वो वैसा ही करेगा। यदि आप लिख देंगे कि नहीं हमको वो चाहिए, क्या, जैसे हमको चाहिए प्रेजेंटेशन पीपीटी, पीपीटीएक्स या पीपीटी, तो पीपीटी नहीं रहा होगा शायद, इसलिए नहीं मिला। डीओसी डाल के देखते हैं, डीओसी। हम्म, देखिए वर्ड से रिलेटेड एमएस वर्ड में ये फाइलें पड़ी हुई हैं। तो ये सब प्रकार हो गए जिससे आप समझ पाते हैं उसको। देखिए यहाँ डीओसी है, मतलब एमएस वर्ड खुल जाएगा इससे। वर्ड का खुलने का ये अर्थ है कि वो फाइल एमएस वर्ड में सुरक्षित होगी। तो आप कोई खास प्रकार की चीज़ों को भी आप ऐसे सर्च कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है अनदर सर्च फाइंड, हाँ, money and unit conversion, ten mile to KM. बहुत सारे लोगों को ये भी प्रॉब्लम होती है कि हम कैसे करें। जैसे टेन माइल टू किलोमीटर, दस माइल को कितने किलोमीटर में आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर खुद एक सॉफ्टवेयर जैसा आ गया कि एक माइल में कितने किलोमीटर होते हैं, एक दशमलव छः, मतलब डेढ़ किलोमीटर या उससे ज़्यादा। कैमरा किसका ऑन हो गया भाई बताइए, देखते हैं। किसी का तो कैमरा ऑन नहीं हुआ है। तो इस तरह से हम लोग यूनिट कन्वर्सन देख सकते हैं। आ, British US dollar to British या इंडिया, यूएस अभी बंद हो गया, अच्छा डॉलर देखिए जो ही लिखे यहाँ पर आ गया यूएस डॉलर टू इंडिया, पचहत्तर रुपये चौहत्तर पैसे अभी हैं। एक डॉलर वहाँ का और यहाँ का पचहत्तर रुपये चौहत्तर पैसे, दोनों सेम है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग एक एक करके देखेंगे।